हेलो, Hasan Law Study में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं परिकल्पना के बारे में। परिकल्पना, hypothesis, इंग्लिश में कहते हैं hypothesis. Hypothesis के बारे में ये शोध के चरणों में से ये दूसरा चरण है। शोध के चरण मैंने बताए थे, उन चरणों में से ये दूसरा चरण है। आज इस पर विस्तृत अध्ययन करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, नीचे रेड बटन दबाएं, बिल्कुल निःशुल्क है। मेरी इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करना ना भूलें। तो परिकल्पना का जो अर्थ है, पहले साधारण अर्थ देखें। परिकल्पना का जो शाब्दिक है परि, इसके दो शब्द हैं, परि और कल्पना। ठीक है, ये दो अलग अलग डिवाइड कर दिया, दो शब्दों से मिलकर बना है ये। और इसमें जो परि का मतलब, मतलब है चारों ओर, चारों ओर, सब तरफ यानी कि। और कल्पना का मतलब होता है चिंतन करना, ठीक है, सोचना, चिंतन करना, विचार करना। तो ये इसका जो अर्थ आया मिलकर मिलकर आया, तो ये इसका मतलब हुआ किसी भी समस्या के समाधान की अवधारणा प्रस्तुत करना, किसी भी समस्या के, किसी भी समस्या के समाधान की अवधारणा प्रस्तुत करना, अवधारणा प्रस्तुत करना। ठीक है, ये इसका अर्थ निकल कर आया। इसका जो परिकल्पना किसी भी अनुसंधान का दूसरा चरण मानी गई है, दूसरा चरण है ये। ठीक है, सभी कई चरण होते हैं अनुसंधान के, मैंने बताया पिछले वीडियो में। तो ये दूसरा चरण माना गया है। पहले समस्या ढूंढते हैं, फिर सहायता होता है, फिर ये चरण माना गया है, मतलब hypothesis माना गया है। इस परिकल्पना जो है वो शब्द, उसका जो अर्थ है वो उपकथन भी कहते हैं, उपकथन से संबंधित माना गया है। गुडे एवं हेट के अनुसार एक परिकल्पना वह बात कहती है जिसे हम आगे सोचते हैं। परिकल्पना सदैव अपने आने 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 आगे की सोचती है। परिकल्पना सदैव आगे की सोचती है, ये देखती है, ये साध्य होती है और जिसका वैधता हेतु परीक्षण किया जाता है। ये सिद्ध हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। ये वही शब्द मैंने बोले हैं जो गुड एवं हेड ने कहे थे। कलिंगर ने देखिए क्या कहा, कलिंगर भी आ, ये शिक्षा शास्त्री है, उन्होंने क्या कहा, ये कहा कि परिकल्पना है जो hypothesis है, परिकल्पना को दो या दो से अधिक चरों के मध्य संबंधों का संबंधों का कथन मानते हैं ये करलिंगर, ठीक है, करलिंगर ये मानते हैं दो संबंधों का कथन। परिकल्पना की प्रकृति देखिए, परिकल्पना की प्रकृति है, परिकल्पना की प्रकृति कैसी होनी चाहिए, hypothesis की प्रकृति देखिए, की प्रकृति कौन कौन सी बातें होनी चाहिए प्रकृति में, ये परीक्षण योग्य होना चाहिए, ठीक है, ये परीक्षण योग्य परिकल्पना होनी चाहिए, यानी कि परीक्षण योग्य होनी चाहिए, योग्य होनी चाहिए। दूसरी प्रकृति क्या है इसमें, दूसरी प्रकृति ये है कि ये शोध के शोध को सामान्य से विशिष्ट की ओर केंद्रित होनी चाहिए, शोध को सामान्य से विशिष्ट की ओर ले जाती हो, ठीक है, विशिष्ट की ओर केंद्रित होनी चाहिए, केंद्रित होनी चाहिए। तीसरी है, तीसरी इसमें प्रकृति क्या है, इसे शोध प्रश्नों का स्पष्ट उत्तर मिलना चाहिए। जो शोध प्रश्न हैं उनके उत्तर स्पष्ट मिलना है, शोध प्रश्नों के उत्तर स्पष्ट मिलने चाहिए, उत्तर स्पष्ट मिलने चाहिए, ठीक है। चौथा क्या है, चौथा है कि यह सत्य व तर्कयुक्त होना चाहिए, सत्य व तर्कयुक्त होना चाहिए hypothesis को, ठीक है, यह hypothesis की प्रकृति के बारे में बता रहा हूँ। और पांचवा है कि ये प्रकृति के नियमों के प्रतिकूल नहीं होना चाहिए, जो प्रकृति के नियम हैं उसके प्रतिकूल नहीं होना चाहिए, प्रतिकूल नहीं होना चाहिए, ठीक। और छठा है वैज्ञानिक अनुसंधान पर होना चाहिए, ये वैज्ञानिक अनुसंधान पर आधारित होना चाहिए, अनुसंधान पर होना चाहिए, ठीक है। वैज्ञानिक अनुसंधान होगा तो ये शोध अच्छा होगा, hypothesis अच्छी मानी जाएगी, ठीक। ये तो प्रकृति हुई। अब जो hypothesis है, जो परिकल्पना है, उसके स्रोत, ठीक है, ये स्रोत, ये परिकल्पना कहाँ से आएगी, तो इसके स्रोत कहाँ से, कहाँ से हैं देखिए, परिकल्पना के स्रोत, परिकल्पना के स्रोत। पहला है समस्या से संबंधित, समस्या से संबंधित साहित्य का अध्ययन, समस्या से संबंधित जो साहित्य है उसका अध्ययन किया जाए, संबंधित साहित्य का अध्ययन, तो ये परिकल्पना हमें अच्छी प्राप्त होगी, ठीक है। दूसरा, दूसरा है कि विज्ञान से, यानी कि विज्ञान से संबंधित सिद्धांत, विज्ञान से संबंधित सिद्धांत परिकल्पना को जन्म देती हैं। विज्ञान से संबंधित, ठीक है, विज्ञान से संबंधित सिद्धांत है वो परिकल्पना को जन्म देते हैं, परिकल्पना को जन्म देते हैं, ठीक है। ये बता रहा हूँ कि परिकल्पना कहाँ से आएगी, ये स्रोत, ठीक, किस तरीके से हम अपनी परिकल्पना को, अपने hypothes को कहाँ से लाएंगे। तीसरा है संस्कृति। संस्कृति होती है, देखिए संस्कृति से परिकल्पना आ सकती है, एक संस्कृति से दूसरी संस्कृति की तुलना कर की जा सकती है। ये कहा जा कहा जा कहा जा सकता है कि ये जो संस्कृति है दूसरी संस्कृति के समान ही होगी, ठीक है। तो ये परिकल्पना हम कर सकते हैं संस्कृति से, से संस्कृति से। और पांचवा है, सॉरी चौथा है व्यक्तिगत अनुभव। व्यक्तिगत अनुभव, व्यक्तिगत अनुभव किसी भी शोधकर्ता का जो व्यक्तिगत अनुभव है वो अनुभव भी इसका स्रोत यानी कि hypothes हो सकता है। hypothes हो सकता है किसी व्यक्ति का अनुभव भी, कि उसका अनुभव है कि ऐसा होगा, ये संभावना अपनी बता सकता है, ठीक है। तो उसका अनुभव भी hypothes हो सकता है। रचनात्मक चिंतन, रचनात्मक चिंतन भी होता है, ये भी hypothes का स्रोत माना गया है, ठीक है। और छठे में इसमें एक ये एक बात और कही, रचनात्मक जो चिंतन है ये परिकल्पना का बहुत बड़ा आधार है और मुनरो ने इस पर विशेष बल दिया है, इस पर विशेष बल दिया है मुनरो ने। छठा है अनुभवी व्यक्तियों से परिचर्चा। आप अनुभवी जो व्यक्ति हैं उनसे परिचर्चा करिए तो आपको कहीं ना कहीं hypothes अच्छा मिलेगा, अच्छा hypothes प्राप्त होगा। अनुभवी व्यक्तियों से परिचर्चा करें, अनुभवी व्यक्तियों से परिचर्चा करें, ठीक है। और पूर्व से हुए अनुसंधान, अगर पूर्व से कोई अनुसंधान हुआ है, पूर्व से कोई अनुसंधान हुआ है तो उस अनुसंधान से भी आप hypothes निकाल सकते हैं। कोई अनुसंधान हुआ है तो वहाँ से भी hypothes यानी परिकल्पना निकाल सकते हैं, ठीक है, प्राप्त हो सकती है हमें। ये वो स्रोत बताए मैंने जहाँ से हमें परिकल्पना को प्राप्त करते हैं, प्राप्त किया जा। अब देखिए उत्तम परिकल्पना की विशेषताएं। उत्तम परिकल्पना, जो बढ़िया परिकल्पना होगी उसकी विशेषताएं देखिए क्या होंगी। सबसे अच्छी परिकल्पना कैसी होगी उसकी विशेषताएं देखिए। पहला है, पहला बताया गया है कि तथ्यात्मक सहमति। तथ्यात्मक सहमति होगी तो माना जाएगा ये परिकल्पना बहुत बेहतर है, तथ्यात्मक सहमति, ठीक है, ये पहली है शर्त। दूसरा है कि प्रकृति नियमों के अनुरूप होनी चाहिए, प्रकृति के नियमों के अनुरूप होनी चाहिए, अनुरूप होनी चाहिए। अगर नहीं हुई तो ये अच्छी परिकल्पना नहीं मानी जाएगी, अच्छी परिकल्पना की विशेषता नहीं होगी, उत्तम परिकल्पना नहीं मानी जाएगी। तीसरा देखिए, सरल हो, बिल्कुल सरल हो, सरल शब्दों में होनी चाहिए। अगर सरल शब्दों में होगी तो बहुत ही अच्छी hypothesis मानी जाती है। शाब्दिक स्पष्टता भी हो, शाब्दिक स्पष्टता भी हो, बिल्कुल सरल शब्दों में, ठीक है, इस एक ही बार में समझ सके व्यक्ति, हाँ hypothesis ठीक है ये। परिकल्पना मितव्ययी होनी चाहिए, परिकल्पना में बचत होनी चाहिए, मितव्ययी ज़्यादा खर्चीली नहीं, मितव्ययी, मितव्ययी होनी चाहिए। मितव्ययी मतलब बचत होने वाली, ज़्यादा खर्चे वाली नहीं हो, जिससे बचत हो, खर्चीली ज़्यादा ना हो। और छठी है, किसी न किसी सिद्धांत पर आधारित होनी चाहिए, किसी न किसी सिद्धांत पर, किसी न किसी सिद्धांत पर आधारित होनी चाहिए, ठीक है, आधारित होनी चाहिए। तो ये उत्तम परिकल्पना की विशेषताएं थीं, ठीक है, तो उत्तम परिकल्पना मानी जाएगी। अब परिकल्पना के प्रकार देखिए, परिकल्पना के, परिकल्पना के प्रकार मतलब कितने प्रकार की परिकल्पना है देखिए। वैसे तो अलग-अलग डिवाइड कर रखा था आ, संख्या के आधार पर या उसके आधार पर, मैंने सिर्फ इसे डायरेक्ट सीधे सीधे ही लिख दिया है। पहली परिकल्पना है, पहला प्रकार है, पहला प्रकार है कि साधारण परिकल्पना। साधारण, साधारण परिकल्पना, ये साधारण जो परिकल्पना होती है इसमें सिर्फ दो चर होते हैं और दो चरों में ही तुलना की जाती है। किसी, किसी बच्चे को अगर पुरस्कार से कोई चीज़ सिखाई जाती है तो यहाँ पर सिर्फ दो चीज़ें हैं, बच्चे और पुरस्कार। अगर पुरस्कार दिया जाता है, बच्चे को सीखते हैं, तो इसी इन दोनों में तुलना की जाती है। तो ये साधारण परिकल्पना है, ठीक है। और दूसरी है जटिल परिकल्पना। जटिल परिकल्पना में क्या है, ये कुछ कठिन है। इसमें चर कितने होते हैं, दो या दो से अधिक चर होते हैं, दो या दो से अधिक चर होते हैं, इसमें तुलना की जाती है। जैसे पुरस्कार और व्यक्ति और अन्न भी हो सकता है, तो इसमें तीन चर हो गए, तो तीन से यानी दो या दो से अधिक चरों में आपस में संबंध व्यक्त किया जाता है, तुलना की जाती है, तो ये जटिल परिकल्पना मानी जाती है, ठीक है। और तीसरा है सार्वभौमिक। सार्वभौमिक परिकल्पना होती है, सब जगह या सभी हर क्षेत्र में मान्य होती है, मानी जाती है हर क्षेत्र में सार्वभौमिक परिकल्पना। और चौथा है अस्तित्व।
अस्तित्व परिकल्पना, ठीक। अस्तित्व परिकल्पना क्या होता है, उदाहरण के समझिए कि सीखने की जो प्रक्रिया है उसमें कक्षा में कम से कम एक ऐसा बालक होगा जो पुरस्कार के बजाय पुरस्कार के बजाय जो दंड से सीखता है। देख, कक्षा में मान लीजिए पचास बच्चे हैं, अब आपने कोई पुरस्कार बोल दिया कि आप एक पेन देंगे और कौन बच्चा सबसे अच्छा कार्य करेगा, ठीक, तो उसमें क्या होता है, एक नहीं कई बच्चे अच्छा कार्य कर लेते हैं उस पुरस्कार के बदले में। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं या एक बच्चा, एक ही बच्चा ऐसा होगा जो उस इन बातों से उस पर असर नहीं पड़ेगा। अगर आप उसे सज़ा देंगे, कोई दंड देंगे और दंड से कोई कार्य कराएंगे, कर लेगा खट से अच्छे से एकदम। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो अस्तित्व परिकल्पना है वो उसमें एक व्यक्ति ऐसा होगा जो बिल्कुल विपरीत होगा, ठीक है। आप पुरस्कार के बदले में सज़ा के माध्यम से वो कार्य करा सकते हैं उससे। पांचवा है शोध परिकल्पना। ये तो मुख्य है, देखिए शोध परिकल्पना, ये परिकल्पना तो मुख्य है कि शोध में ये होती है। कार्यात्मक परिकल्पना भी इसी कहते हैं, किसी न किसी शोध के सिद्धांत पर यह आधारित होती है, बिना सिद्धांत पर नहीं होती है। विज्ञान वर्ग की, जैसे विज्ञान वर्ग के छात्रों में बुद्धि तथा कला वर्ग के छात्रों में बुद्धि में अंतर होता है, ये इस तरीके के सिद्धांतों का अंतर व्यक्त करती है ये। अब देखिए सांख्यिकी परिकल्पना, सांख्यिकी जो परिकल्पना है, परिकल्पना है उसमें सांख्यिकी, सांख्यिकी जो परिकल्पना है उसमें क्या होता है कि शोध परिकल्पना या शून्य परिकल्पना का जो सांख्यिकी पदों में अगर हम अभिव्यक्त कर देते हैं तो ये सांख्यिकी परिकल्पना कही जाएगी। आज की इस वीडियो में मैंने चर्चा की परिकल्पना के बारे में। अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। जुड़े रहिए Hasan Law Study के साथ।